ये हमारे पास half HP centrifugal regenerative pump है। इसकी सक्शन लाइन में ये पाइप जुड़ा हुआ है जिसके एंड में एक Football लगी हुई है। इसका काम Priming के समय पानी को रोक कर रखना है। जब मोटर चालू होती है तब Football का वाल्व अपने आप ही पानी के दबाव से खुल जाता है। जब मोटर बंद रहती है तब Football वाल्व भी बंद रहता है, मतलब इसका वाल्व शुरुआत में बंद रहता है ताकि जब हम मोटर की Priming करें तब इसके अंदर से पानी ना निकल जाए। Priming का मतलब है कि इसके सक्शन पाइप और इसके इम्पेलर कैबिनेट में जो हवा भरी हुई है उसको बाहर निकालना है। जब हम इम्पेलर के कैबिनेट में पानी भरते हैं तो पानी भरता हुआ सक्शन लाइन के एंड पॉइंट Football तक भर जाता है और Football के रास्ते बाहर नहीं निकल पाता है क्योंकि ये वाल्व बंद रहता है और मोटर में मौजूद सारी हवा बाहर निकल जाती है। Priming मोटर को बंद करके ही की जाती है। जब मोटर चालू होती है तो Football का वाल्व पानी के दबाव से अपने आप ही खुल जाता है और पानी खींचने लगता है। अगर हम इसके सक्शन पाइप और इम्पेलर कैबिनेट को पानी से नहीं भरेंगे तो मोटर में एयर रहेगी और वह ठीक से पानी नहीं उठा पाएगी। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, Football के अंदर एक स्प्रिंग लगी हुई है जिसके सहारे उसका एक भाग ऊपर नीचे हो रहा है। जब पानी का दबाव इस प्लंजर पे पड़ता है तो वाल्व खुल जाता है। जब मोटर बंद होती है तब यह वाल्व भी स्प्रिंग के द्वारा बंद रहता है ताकि हम सक्शन पाइप और इम्पेलर कैबिनेट को पानी से अच्छे से भर सकें। उसमें से सारी एयर बाहर निकल जाएगी और हमारी मोटर ठीक से पानी उठाएगी। और Football का वाल्व मोटर चालू होने के बाद पानी के दबाव से अपने आप ही खुल जाएगा और पानी को जाने देगा, जिससे मोटर पानी फेंकने लगेगी। इस वीडियो में हमने आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश की है। मोटर को हमेशा चलाने से पूर्व, काम में लेने से पहले इसकी Priming ज़रूर करनी चाहिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।